हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है। class-12 Chemistry NCERT में आपका चैप्टर 10 चल रहा है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, और इस वीडियो के माध्यम से हम क्लोरोफॉर्म के महत्वपूर्ण रासायनिक अभिक्रिया आपको समझाने वाले हैं। प्यारे बच्चों, इसमें आपको सीखने को मिलेगा कार्बिल एमीन अभिक्रिया, क्लोरोफॉर्म का अपचयन, क्लोरोनीकरण, ऑक्सीजन के साथ क्रिया, संघनन, नाइट्रीकरण, रीमर-टीमैन अभिक्रिया। सभी अभिक्रियाओं को हम यहाँ पर चर्चा करेंगे, क्योंकि अब छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से आपको थोड़ा सा, अ, लेंदी टाइम में नहीं लेना चाहता हूं, इसलिए प्यारे बच्चों इस वीडियो के माध्यम से 5 से 6 अभिक्रियाएं ऐसी अभिक्रियाएं हैं जिनको आपको तैयार करना जरूरी है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कार्बिल एमीन अभिक्रिया प्यारे बच्चों, जिसमें आप देखेंगे क्लोरोफॉर्म की क्रिया प्राथमिक एमीन के साथ, क्योंकि हमको एमीन बनाना है ना, कार्बिल एमीन यानी एमीन हमारे पास होना चाहिए, सिंपल है। तो क्लोरोफॉर्म को प्राथमिक एमीन के साथ क्रिया कराएंगे, लेकिन कैसे? एल्कोहलिक KOH विलयन के साथ, मतलब एल्कोहल उपस्थित होना चाहिए KOH विलयन में, ठीक है। चलिए, तब ये एक दुर्गंध युक्त एवं विषैला पदार्थ फेनिल आइसोसाइनाइड बनाता है, जिसे कार्बिल एमीन कहते हैं। यानी क्लोरोफॉर्म की क्रिया करा रहे हैं प्राथमिक एमीन के साथ, किसके साथ? प्राथमिक एमीन, जैसे एनिलीन ले लेते हैं। एनिलीन का फार्मूला यदि आपको नहीं पता है तो लिख लीजिए C six H five N H two, ये है प्यारे बच्चों एनिलीन। क्रिया कराना है क्लोरोफॉर्म C H C L three, और प्यारे बच्चों एल्कोहलिक के ओ एच होना चाहिए, तो के ओ एच हम ले लेते हैं, ठीक है, के ओ एच ले लिया हमने। देखिएगा अब क्रिया कराएंगे, सिंपल है। तो प्यारे बच्चों ये आपका सी सिक्स एच फाइव है, ये सेम रहेगा, बस यहां से एन है, यहां से सी को पकड़ेगा और एच को बाहर निकाल देगा, तो आइसोसाइनाइड मतलब डबल वन सी, और ये प्यारे बच्चों उपसहसंयोजी बंध फेनिल आइसोसाइनाइड बनाता है, विषैला है फेनिल आइसोसाइनाइड। आगे क्रिया कैसे होगी ये बहुत जरूरी है समझना। देखिएगा प्लस करिए, अब यहां से जितने Cl हैं उतने K की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि KCl बनेगा, तो 3 का मल्टीप्लाई कर दें तो 3 KCl बना लिया। समझिएगा Cl 3 है, 3 पोटेशियम हो गया तो पोटेशियम क्लोराइड बनाया। अब प्यारे बच्चों हाइड्रोजन यहां भी था, एक हाइड्रोजन यहां भी और 3 हाइड्रोजन यहां पर, यानी 2 3 और 3 6, 6 हाइड्रोजन हो गया प्यारे बच्चों। तो आपका यौगिक बनने वाला है एच टू ओ यानी पानी का, यानी 3 का मल्टीप्लाई कर दे तो 3 दूना 6। पहला अभिक्रिया कंप्लीट। क्वेश्चन कैसा आएगा? क्लोरोफॉर्म की अभिक्रिया संपन्न कीजिए कार्बिल एमीन अभिक्रिया। तो कार्बिल एमीन में हमने लिया प्राथमिक एमीन, प्राथमिक एमीन किसके साथ क्रिया करी? क्लोरोफॉर्म के साथ। किसके उपस्थिति में? एल्कोहलिक KOH विलयन के साथ। तो बनाया फेनिल आइसोसाइनाइड, ये है phenyl C six H five phenyl isocyanide यानी एन सी।
एन डबल बॉन्ड रहता है प्यारे बच्चों और उपसहसंयोजी बंध रहता है। और यहाँ से के जो है Cl से क्रिया कर पोटेशियम क्लोराइड बना लेता है और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में क्रिया करेगा तो क्या बनाएगा, पानी ही बनाएगा, एक ही मात्र यहाँ पर रिएक्शन हो सकता है। जब भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में संयोग होते हैं प्यारे बच्चों तो क्या बनता है, पानी बनता है। तो ये हुआ कार्बिल एमीन अपक्रिया। सिंपल पूछा जाएगा कार्बिल एमीन अपक्रिया, तो आपको लिखना है क्लोरोफॉर्म प्राथमिक एमीन क्रिया करते हैं किसकी उपस्थिति में, KOH की उपस्थिति में, तो फिर दुर्गंध युक्त क्या बनाता है, फेनिल आइसोसाइनाइड, जिसे हम कार्बिल एमीन भी कहते हैं। तो पहला अभिक्रिया कंप्लीट। उम्मीद करता हूं, देखिए बिल्कुल आपको एग्जाम के दृष्टिकोण से तैयारी करना है तो जो मैं बता रहा हूं सिंपल तरीके से आप तैयार करते चलो, और इंपॉर्टेंट अभिक्रियाएं यहाँ पे चल रहे हैं, ऐसा मत सोचना कि अभिक्रिया नहीं आएगा, इसलिए आप लोगों को अभिक्रियाओं को छोड़ना नहीं है। इसके बाद अगला अभिक्रिया देखना प्यारे बच्चों, संघनन अभिक्रिया। संघनन मतलब सीधा योग हो जाना, संघनन मतलब सीधा योग हो जाना। देखिए NaOH की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म, अब सभी के सभी जो रिएक्शन आज पढ़ रहे हो केवल और केवल क्लोरोफॉर्म के हैं, इसलिए आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है कि क्लोरोफॉर्म ही क्यों ले रहे हैं, क्योंकि क्लोरोफॉर्म की ही कार्बिल एमीन अपक्रिया हमने पढ़ी और संघनन जो पढ़ रहे हो क्लोरोफॉर्म की भी अपक्रिया करनी है। NaOH की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म व एसीटोन का संघनन होता है। एसीटोन का सूत्र आपको पता होना चाहिए, यदि नहीं पता तो भैया तुरंत लिखो CH3 और CH3, ये C डबल वन कीटोन समूह है, कीटो है, एसीटोन है, समझ रहे, C H three C O C H three, ये आपका क्या प्यारे बच्चों एसीटोन। क्रिया किसके साथ कराएंगे, C H C L three, ठीक है, सिंपल है। संघनन किसके प्रेजेंट में, आपका NaOH प्रेजेंट है, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड के उपस्थिति में। देखिएगा क्रिया बहुत सिंपल तरीके से करेगा प्यारे बच्चों। देखिएगा सी एच थ्री है तो सी एच थ्री रहने दो, सी एच थ्री है तो सी एच थ्री रहने दो, कार्बन है तो कार्बन रहने दो, इसके साथ एक ऑक्सीजन है, चलो कोई बात नहीं, और ऑक्सीजन सिंगल तो रह नहीं सकता, डबल बॉन्ड के साथ रहेगा, लेकिन डबल बॉन्ड लग जाएगा तो फिर कार्बन किसी के साथ जुड़ेगा नहीं। तो एक काम करते हैं, यहां से H उठाते हैं और ऑक्सीजन के साथ जोड़ दें, और ये सिंगल बॉन्ड है और इसके साथ तीन क्लोरीन है और कार्बन सी सी एल थ्री, ये आपका बन गया क्लोरीटोन। ये है निद्राकारी, उच्च कोटि की निद्राकारी, समझ रहे। यदि आपको ये मिल जाए कौन, ये आपका क्लोरीटोन, इसे आप यदि सूंघ लें तो आप बिल्कुल सो जाएंगे, शाम को सोएंगे बिल्कुल पूरा दिन सोते रह जाएंगे। तो ये है प्यारे बच्चों क्लोरीटोन। क्या है, क्लोरीटोन, ठीक है। फिर से देखिए ये आपका एसीटोन है, सी एच थ्री सी आपका डबल बांडो कीटो समूह है, यहां से H आता है, ठीक है, क्या आता है प्यारे बच्चों, H। तो H आपका डायरेक्ट किसके साथ अटैक होता है, HO के साथ, तो OH हो जाता है। फिर सी सी एल थ्री बचता है जो कि कार्बन से डायरेक्ट जाकर क्रिया कर लेता है और बन जाता है क्लोरीटोन। ये आपका क्या है, तो एसीटोन।
क्या है? एसीटोन, ठीक है। तो क्लोरीटोन एसीटोन, यानी एसीटोन और क्लोरोफॉर्म संघनन किए, मतलब सीधे डायरेक्ट जुड़ करके क्लोरीटोन का निर्माण करते हैं, ठीक है। संघनन अपक्रिया समझ गए। NaOH की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म और एसीटोन का क्रिया हुआ, क्या बनाया? क्लोरीटोन बना। क्लोरीटोन में सीधा का सीधा क्लोरोफॉर्म एसीटोन के साथ जुड़ करके यौगिक बनता है, सीधा जुड़ जाता है, ठीक है। ये आपका हो गया क्लोरीटोन बनना। या क्वेश्चन आ जाए क्लोरोफॉर्म से क्लोरीटोन बनाओ, क्वेश्चन आ जाए क्लोरोफॉर्म से फेनिल आइसोसाइनाइड बनाओ, तो ऊपर का रिएक्शन देना है। क्वेश्चन आया क्लोरोफॉर्म से क्लोरीटोन बनाओ, तो फिर आपको इस रिएक्शन को देना है, सिंपल। तो अगला क्रिया देख लेते हैं नाइट्रीकरण। नाइट्रीकरण मतलब नाइट्रो समूह का जुड़ना। आप लोगों को पता होगा, इसके पहले भी आपने नाइट्रीकरण पढ़ा है। जब भी नाइट्रीकरण शब्द आ जाए स्टूडेंट तो आप समझ जाइए नाइट्रो समूह का जुड़ना, और यहां पर हम नाइट्रिक अम्ल की क्रिया कराएंगे। कभी भी आप नाइट्रीकरण अपक्रिया समझ ले, चाहे एल्डिहाइड का हो, चाहे कीटोन का हो, चाहे एसीटोन, जिसका भी हो प्यारे बच्चों, हेलो एल्केन का हो या हेलो एरीन का हो, क्लोरोफॉर्म का हो, आयोडोफॉर्म का हो, एमीन का हो, कहीं भी यदि नाइट्रीकरण हो रहा है तो समझ लीजिएगा नाइट्रो समूह जुड़ रहा है, और उस नाइट्रो समूह को जोड़ने के लिए हमको लेना पड़ता है नाइट्रिक अम्ल। किसके साथ क्रिया कराना चाहते हैं? तो क्लोरोफॉर्म के साथ क्रिया कराना चाहते हैं प्यारे बच्चों। क्लोरोफॉर्म का सूत्र है C H C L three. क्या? C H C L three, देखिएगा C H C L three, चार क्लो, सॉरी चार बंध बनाएगा तो तीन क्लोरीन हो गया, एक हाइड्रोजन, ये क्लोरोफॉर्म है। नाइट्रिक अम्ल का सूत्र होता है H N H N O three, तो यहां टू कर दी, यहां ओ कर दी, तो फिर तो कोई दिक्कत तो नहीं होगी ना? नहीं होगी। क्यों? क्योंकि प्यारे बच्चों सिंपल है, यहां से हाइड्रोजन निकलेगा और एच ओ के साथ क्रिया करेगा, एच ओ के साथ क्रिया करेगा, सिंपल सा, ठीक है। और क्या बनाएगा? पानी बनाएगा। क्या बनाएगा प्यारे बच्चों? पानी। तो यहां पर जो आपका उत्पाद बनने वाला है क्लोरीटोन का, Cl तो Cl रहने दो, कार्बन Cl तो Cl, Cl तो Cl, और यहां पर जुड़ जाएगा नाइट्रो NO2, ठीक है। और भैया OH जो है H, OH और H, OH और H क्रिया करके बनाता है H2O, H2O बना लिया, पानी बना लिया, समझ रहे हैं ना। नाइट्रीकरण की क्रिया हो रही है, नाइट्रीकरण, नाइट्रीकरण में नाइट्रो समूह जुड़ता है, नाइट्रिक अम्ल की क्रिया कराई जाती है। तो क्लोरोफॉर्म की क्रिया हमने करा दिया किसके साथ? नाइट्रिक अम्ल के साथ, तो हमारा नाइट्रो समूह NO2 जुड़ गया।
एच टू ओ पानी बाहर निकल गया और बना हमारा क्लोरोपिक्रिन। क्या बना? क्लोरोपिक्रिन या नाइट्रोक्लोरोफॉर्म, इसको लिख सकते हो, नाइट्रोक्लोरोफॉर्म। क्वेश्चन कैसे आएगा? क्लोरोफॉर्म से क्लोरोपिक्रिन बनाओ, तो आप बना दोगे ना, सिंपल है। सांद्र नाइट्रिक अम्ल के साथ क्लोरोफॉर्म की अभिक्रिया कराने पर जो आपका नाइट्रिक अम्ल का नाइट्रो समूह है इसके हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित कर देता है और क्लोरोपिक्रिन बनाता है। ठीक है, सिंपल है, नाइट्रीकरण सिंपल तरीके से आप समझ गए होंगे। इसके बाद अगला अभिक्रिया देखना है प्यारे बच्चों, रीमर टीमैन अभिक्रिया। क्या? रीमर टीमैन अभिक्रिया। ठीक है, सभी के सभी महत्वपूर्ण रिएक्शन है, अच्छे से तैयार करते चलना है। अब रीमर टीमैन में क्रिया किसके साथ कराएंगे? क्लोरोफॉर्म की क्रिया कराएंगे सांद्र क्षार तथा फिनाल के साथ। यानी हमारे पास सांद्र क्षार होना चाहिए, चाहे के ओ एच ले लो चाहे एन ए ओ एच ले लो। तो क्लोरोफॉर्म की क्रिया आप कहाँ पर? फिनाल पर जाकर अटैक करेगा। देखिएगा फिनाल जब हम पढ़ाएंगे तो वहां पर फिनाल की रासायनिक अभिक्रिया में ये रीमर टीमैन अभिक्रिया आएगा, ध्यान रखिएगा, फिर से बता रहा हूँ। जब हम फिनाल चैप्टर पढ़ाएंगे तो वहां पर भी रीमर टीमैन अभिक्रिया आपको मिलेगी और क्लोरोफॉर्म के साथ क्रिया कराएंगे तब वहां पर इसकी रासायनिक अभिक्रिया कहलाएगी। मतलब क्लोरोफॉर्म की अभी रासायनिक अभिक्रिया चल रही है, फिर जब आप फिनाल की रासायनिक अभिक्रिया पढ़ोगे तब पर वहां पे भी आए ये देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आपका होना चाहिए फिनाल। तो फिनाल ये आपका बेंजीन रिंग है और इसके साथ जुड़ा हो प्यारे बच्चों ओ एच, तो ये कहलाता है फिनाल। इसकी क्रिया किसके साथ कराना है? क्लोरोफॉर्म। किसके साथ? क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म मतलब C H C L three. ठीक है, साथ में क्या होना चाहिए? क्षार। क्षार मतलब आप चाहे के ओ एच ले लो चाहे एन ए ओ एच ले लो। फिर से ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जितने सी एल हैं उतने ही एन ए होना चाहिए। क्यों? क्योंकि एन ए सी एल बनेगा। जब रिएक्शन होगा प्यारे बच्चों तो ये जो आपका बेंजीन रिंग है तो बेंजीन रिंग ही रहेगा। क्या बनाता है? सैलिसिल एल्डिहाइड। क्या बनाता है? सैलिसिल एल्डिहाइड, जो कि एल्डिहाइड यदि हो गया प्यारे बच्चों मतलब सी एच ओ होगा। क्या? C H O plus, plus देखिएगा जितना यहाँ पर सी एल है उतना एन लेना पड़ेगा, इसलिए थ्री का मल्टीप्लाई यदि कर दें तो तीन और तीन यहाँ पर तीन एन ए सी एल बना देगा। ठीक है, साथ में आपका सी एच ओ तो चला गया, लेकिन प्यारे बच्चों यहाँ से आपका हाइड्रोजन बचेगा तो आपका टू एच टू ओ बचेगा, यानी पानी का अणु बाहर निकल जाएगा। ठीक है, रीमर टीमैन अभिक्रिया में पानी भी निकलता है। तो हमने क्लोरोफॉर्म की क्रिया सांद्र क्षार ले लिया और फिनाल के साथ 60 से 70 डिग्री सेल्सियस, 60 से 70 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया तो क्या बन गया? आर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड बनता है। लेकिन प्यारे बच्चों आर्थो के साथ साथ कुछ न कुछ पैरा सैलिसिल एल्डिहाइड भी अल्प मात्रा में बनता है, लेकिन बहुत कम मात्रा में बनता है, इसलिए हम केवल और केवल आर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड यहाँ पर बनाएं। ठीक है, तो रीमर टीमैन अभिक्रिया समझ में आ गया, सीधा आएगा रीमर टीमैन अभिक्रिया को समझाओ। इसमें से ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है कि क्लोरोफॉर्म की निम्नलिखित अभिक्रियाएं संपन्न कीजिए। कार्बिल एमीन आ जाएगा, संघनन आ जाएगा, नाइट्रीकरण आ जाएगा, रीमर टीमैन अभिक्रिया आ गया। इतना कंप्लीट बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अगला हमारा टॉपिक है जल अपघटन।
तो जल अपघटन में थोड़ा सा लिखना है आपको कि जल अपघटन होगा मतलब जल का अणु टूटेगा, सिंपल है, है ना, यानी जो भी हम अभिक्रिया कराएंगे इसमें जल का अणु निकलेगा, ठीक है। जल अपघटन में यही होता है पर बच्चों, जल के अणुओं का बनना। तो जलीय एल्कोहलिक KOH लेंगे, मतलब यहाँ पर जो आपका क्लोरोफॉर्म का रासायनिक अपक्रिया चल रहा है सभी में क्लोरोफॉर्म की क्रिया कराएंगे, इसलिए आप लोग इस चीज को तो ध्यान में रखिए कि जो अपक्रिया आज पढ़ रहे हैं तो क्लोरोफॉर्म तो सब में रहेगा, तो क्लोरोफॉर्म की क्रिया कराना ही पड़ेगा। तो क्लोरोफॉर्म में होता है C H C L three, और किसके साथ कराना है प्यारे बच्चों, एल्कोहल या जलीय कुछ भी ले सकते हैं, KOH के साथ, ठीक है। आपसे यदि कुछ ना बने ना तो इतना तो दिमाग लगा ही सकते हो कि तीन सी एल है तो तीन के लेना पड़ेगा, इसलिए तीन का मल्टीप्लाई कर दें, समझ रहे, इतना आपको क्लियर होना चाहिए। तो फिर बनेगा क्या प्यारे बच्चों, यदि चार की जरूरत पड़ेगी तो चार भी ले लेंगे, ठीक है, लेकिन तीन तो लेना ही पड़ेगा। लेकिन बोल के रखा पोटेशियम फॉर्मेट, ठीक है, H C double O K potassium formate बनाता है। अब जो आपका एच है और वो एच टू ओ बनाएगा, बिना एच टू ओ के तो रह नहीं सकता। अब यहां पर प्यारे बच्चों एक ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन हो गया, और के यहां चला गया, के यहां एक चला गया, और तीन सी एल है तो तीन के सी एल बनाएगा, ये भी डन है। तो पोटेशियम कितने हो गए, चार, तो एक काम करो ना, चार का मल्टीप्लाई कर दो। अब यहां पर हाइड्रोजन कितने हो गए, ये चार का मल्टीप्लाई किया तो हाइड्रोजन चार हो गया, तो दो का मल्टीप्लाई यहां कर दो। एक सी था, सी हो गया, एक एच था तो एच हो गया, C L three, C L three हो गए, पोटेशियम तीन एक चार हो गया, बैलेंसी भी कंप्लीट हो गया। तो जल अपघटन सिंपल तरीके से होता है। आपके बुक में हो सकता है इससे लंबे भी रिएक्शन दिए हों, लेकिन प्यारे बच्चों मैं कोशिश यही करता हूं छोटे माध्यम से, यानी कम समय में आपको अधिक चीजें समझा सकूं। सिंपल है, हमने क्लोरोफॉर्म की क्रिया पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ करा दी, किसके साथ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड के साथ करा दी। तो हमारे पास मिल गया प्यारे बच्चों क्या, ये आपका सोडियम फॉर्मेट है, क्या सॉरी पोटेशियम फॉर्मेट है, ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड था तो पोटेशियम फॉर्मेट बना। KOH potassium hydroxide, KOH sodium hydroxide नहीं, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है। तो KOH आपका पोटेशियम हाइड्रोक्साइड था, तो हमारे पास बन गया पोटेशियम फॉर्मेट। ओके, तो जलीय एल्कोहल, एल्कोहली था, KOH विलयन के साथ उबाला हमने, पोटेशियम फॉर्मेट बन गया। तो पांच अभिक्रिया हो गए आपके, कितने, पांच अभिक्रियाएं हो गई। इसके बाद अपन चलते हैं प्यारे बच्चों क्लोरोनीकरण। तो क्लोरोनीकरण में आपको क्लोरी, क्लोरोनीकरण में आपको लिखना है प्यारे बच्चों, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरीन से क्रिया करके कार्बन टेट्राक्लोराइड बनाता है। करण मतलब ग्रहण करना, क्लोरोनीकरण मतलब क्लोरीन का ग्रहण करना, सिंपल है। फिर समझिएगा, करण मतलब ग्रहण करना, सूर्य के प्रकाश में अभिक्रिया संपन्न होता है। जैसे आपका क्लोरोफॉर्म है C H C L three और क्लोरीन से क्रिया कराएंगे प्यारे बच्चों सनलाइट यानी एच न्यू फोटान की ऊर्जा, तो एक एच निकलेगा और एक सी एल जुड़ जाएगा, बस एक एच निकल जाएगा तो एच सी एल बना देगा, बिल्कुल सिंपल है। एक एच निकलेगा तो आपका HCl बन गया और एक क्लोरीन जुड़ गया। क्लोरोनीकरण तो पढ़ ही रहे हो आप, क्लोरोनीकरण तो आप पढ़ ही रहे हो प्यारे बच्चों, कुछ तो है नहीं इसमें। क्लोरीन का जुड़ना क्लोरोनीकरण, नाइट्रीकरण में नाइट्रो समूह का जुड़ना, हाइड्रोजनीकरण मतलब हाइड्रोजन समूह का जुड़ना, ब्रोमोनीकरण, ब्रोमी, ब्रोमोनीकरण मतलब ब्रोमीन समूह का जुड़ना, आयोडीकरण आयोडीन का जुड़ना, ऑक्सीकरण मतलब ऑक्सीजन का जुड़ना। करण मतलब ग्रहण होता है, करण मतलब ग्रहण होना, है ना। तो यहां पर क्लोरोनीकरण का अभिक्रिया से आपने क्या सीखा, क्लोरीन का जुड़ना, क्लोरीन को ग्रहण करेगा, तो ये कहलाया क्लोरोनीकरण। ठीक है, मोस्ट मोस्ट अभिक्रिया करा रहा हूं जो आपके काम की चीजें हैं। अगला नंबर है आपका, ठीक है, सेवन नंबर पर बच्चों, अपचयन। अपचयन में क्या होता है, अपचयन, क्लोरोफॉर्म का अपचयन यदि करा दें तो क्लोरोफॉर्म के अपचयन में ये हाइड्रोजन जोड़ेगा, क्या हाइड्रोजन जोड़ेगा और मेथिलीन डाइक्लोराइड बनाता है। देखिएगा डायरेक्ट करा रहा हूं प्यारे बच्चों, अब यहां पर मैं आपको हिंदी नहीं, क्लोरोफॉर्म है, इसका आप चयन कराओगे, ठीक है, अपचयन कराए, अपचायक की उपस्थिति में, अपचायक क्या हो सकता है, जेड एन हो सकता है, और ले लीजिए आप एच सी एल ले, ले लीजिए, ठीक है, यानी आपका अम्ल हो गया। एक हाइड्रोजन जोड़ेगा तो क्या बना लेगा, C H two C L two. ऐसा क्यों, क्योंकि यहां पे कार्बन की वैलेंसी चार होती है, कार्बन की वैलेंसी चार होती है प्यारे बच्चों, कार्बन की वैलेंसी टोटल चार होती है, और एक एच जुड़ा है, तीन सी एल जुड़े हैं ऑलरेडी। तब जब तीन सी एल जुड़े हैं तो एक सी एल तो निकालना पड़ेगा, तभी तो अपचयन होगा। तो एक सी एल निकलेगा और एक हाइड्रोजन जुड़ जाएगा, एक सी एल निकलेगा और एक हाइड्रोजन जुड़ेगा, तो C H two C L two हो गया, एक सी एल निकल गया है, समझ रहे हैं। फिर प्यारे बच्चों आपका एक एच निकला तो अकेला तो रह नहीं सकता, एच सी एल हो गया, तो यहां पर टू एच का मल्टीप्लाई कर दिए, क्योंकि एक सी एल निकला एक एच के साथ तो एच सी एल बना लिया। तो अपचयन में ये बनाता है, अपचयन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि प्यारे बच्चों एक क्लोरोनीकरण, जल अपघटन, रीमर टीमन अभिक्रिया। सबसे महत्वपूर्ण अभिक्रिया है वो है ऑक्सीकरण। इसको आपको अच्छे तरीके से लिखना है, ऑक्सीकरण, इस पे क्वेश्चन भी बनता है, ठीक है, ऑक्सीकरण से एक क्वेश्चन भी बनता है कि जब हम क्लोरोफॉर्म को खुला छोड़ देते हैं तो ऑक्सीकृत होकर के क्या बनाता है, फास्जीन। ये आपका क्लोरोफॉर्म है, ये प्यारे बच्चों ऑक्सीजन है, ठीक है, सनलाइट होना चाहिए, और सनलाइट है तब ये सी ओ सी एल टू बनाता है फास्जीन गैस, जो कि विषैला होता है। एक एच निकलेगा और एक Cl निकलेगा तो HCl बना लेगा। ठीक है, कंप्लीट यही रिएक्शन है ऑक्सीकरण में। मैं आपको बता दूं कैसे लिखना है। क्लोरोफॉर्म, क्या क्लोरोफॉर्म सूर्य के प्रकाश के उपस्थिति में वायु से ऑक्सीकृत होकर फास्जीन गैस का निर्माण करता है। क्या? फास्जीन गैस का निर्माण करता है। COCl2 phosgene gas का निर्माण करता है। फिर से लिखें, क्लोरोफॉर्म सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वायु से ऑक्सीकृत होकर फास्जीन गैस का निर्माण करता है, जो निश्चेतक का है ना काम करता है। इसीलिए क्लोरोफॉर्म को एक भूरे बोतल में डॉट तक भरकर रखा जाता है। क्वेश्चन ऐसे आया, आया करता है प्यारे बच्चों कि क्लोरोफॉर्म को भूरे रंग या नीले रंग के बोतल में मुंह तक यानी पूरा फुल भरकर डाट लगाकर अंधकार में रखते हैं। क्यों? क्योंकि यदि बोतल में थोड़ा भी जगह होगा तो वहां ऑक्सीजन होगा, और यदि खुले जगह पर रख दें तो सीधा वायु से संपर्क में आएगा और सनलाइट के प्रेजेंस में है ना फास्जीन गैस बनाएगा, जिससे क्लोरोफॉर्म विषैला बन जाएगा। फिर से समझें, इसके भूरे बोतल में मुंह तक भरकर डाट लगाकर रखने का रीजन क्या है, कारण क्या है? तो प्यारे बच्चों जो आपका क्लोरोफॉर्म होता है वो क्लोरोफॉर्म जो यदि आपका नॉर्मल टेम्परेचर है, सूर्य का प्रकाश है, या कि आप अंधेरे में ही रखे हैं, प्रकाश में रखे हैं, और उसमें यदि थोड़ा बहुत भी वायु है, ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीकृत होकर के फास्जीन गैस का निर्माण करता है, COCl2, जो कि विषैला होता है, निश्चेतक का काम करता है। यदि आप उसे है ना सूंघ लेंगे तो प्यारे बच्चों हो सकता है आपका मृत्यु भी हो जाए। इसलिए कभी भी कहीं भी प्रैक्टिकल लैब में हो आप, किसी भी सामान को बिना है ना जानकारी प्राप्त किए या बिना टीचर के गाइडेंस के आप उस वस्तु या उस केमिकल चीज़ों को मत छुएं, क्योंकि वो ज़्यादा, मतलब रिएक्टिव होते हैं प्यारे बच्चों, है ना, ज़्यादा आपके क्रियाशील होकर के आपके शरीर को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। सही है कि नहीं? जैसे HCl आप छू दें आप जल जाएंगे, सांद्र HCl आप अपने हथेली में रख दें आपका हथेली जो है पूरा का पूरा जल जाएगा, कपड़े पर HCl गिर जाए वो कपड़ा जल जाएगा। इसलिए आप लोग किसी भी वस्तु को, उपकरण को छूने से पहले परामर्श लें अपने टीचर से, ठीक है। तो आज हमने कई अभिक्रियाएं यहाँ पर देख लिया है और उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे से तैयार भी कर लिए होंगे। और इसका हैंड रिटन नोट्स लेना है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर, और प्रॉपर रूप से मेरा खुद का बनाया हुआ नोट्स आप ले सकते हैं और अच्छे तरीके से तैयार कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।